Hello everyone, welcome to TRI. दोस्तों आज हम इस वीडियो में कुछ स्ट्रॉन्ग स्मॉल कैप कंपनी की स्टॉक के बारे में चर्चा करेंगे, जिसका बिजनेस मुझे बहुत ही ग्रोइंग लग रहा है, मैनेजमेंट भी बहुत ही सॉलिड है ये सारे कंपनी का, और ये सारे कंपनी का स्टॉक इन्वेस्टर को फ्यूचर में बहुत ही अच्छा खासा रिटर्न बना के दे सकता है। देखिए मार्केट में आपको बहुत सारे स्मॉल कैप कंपनी मिल जाएंगे। क्या आपको मार्केट से किसी रेंडमली एक स्मॉल कैप कंपनी को उठाना है और इन्वेस्टमेंट कर देना है? नहीं दोस्तों, अगर आप ऐसे करेंगे तो आप stock market में पैसा बनाना तो दूर की बात है, आप पूरा पैसा गवा भी सकते हो। हम लोगों को ऐसे कंपनी के स्टॉक में हमेशा इन्वेस्टमेंट करना है, वो चाहे स्मॉल कैप कंपनी क्यों ना हो, लार्ज कैप कंपनी क्यों ना हो या मिड कैप कंपनी क्यों ना हो, ये सभी के ऊपर एप्लीकेबल है। तो हमें ऐसे कंपनी के स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करना है जिस कंपनी का फंडामेंटल बहुत सॉलिड हो, इसका बिजनेस कंटिन्यूअसली ऊपर जा रहा है, प्रॉफिट कंटिन्यूअसली कर रहा है, मैनेजमेंट अच्छी तरह से बिजनेस को मैनेज कर रही है, year on year basis company का फाइनेंशियल ग्रो हो रहा है। उस तरह के कंपनी के स्टॉक में हम लोगों को पैसा लगाना है, तभी जाके हम लोगों को वेल्थ बनेगा, वरना नहीं। अगर आप किसी के बातों में आके इधर उधर का टिप्स फॉलो करके लालच में आके जल्दी पैसा बनाने के चक्कर में और फालतू किसी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट कर दिया तो पैसा बनना तो दूर की बात है, आपका पूरा पैसा पानी में जा सकता है, डूब सकता है। तो इसके लिए क्या करना होगा, आपको जिस कंपनी के स्टॉक में पैसा लगाना है तो उस कंपनी के बारे में अच्छी तरह से रिसर्च करना होगा, अच्छी तरह से जानना होगा कि कंपनी का बिजनेस किस तरह से चल रहा है, कंपनी का फ्यूचर बिजनेस का किस तरह का आने वाले फ्यूचर में ये इंडस्ट्री किस तरह से ग्रो होगा। आपको थोड़ा सा फ्यूचरिस्टिक माइंडसेट करके इन्वेस्टमेंट करना होगा, तभी जाके आप मार्केट में Wealth Create कर पाएंगे। और Wealth Create Long term के लिए होता है, ये शॉर्ट टर्म प्रोसेस नहीं है। पेशेंस के साथ अच्छे कंपनी में होल्ड करना है, तभी जाके वेल्थ बनता है। हजार रुपया लाख रुपया बनता है, लाख रुपया करोड़ों रुपया बनता है। और आज मैं जिस स्मॉल कैप कंपनी के बारे में बात करेंगे, ये सारे के सारे फंडामेंटली बहुत ही स्ट्रांग है, जो कि मैं पहले ही बोल के आया था। बिजनेस कंटिन्यूअसली ऊपर जा रहा है, मैनेजमेंट अच्छी तरह से बिजनेस को मैनेज कर रही है और फ्यूचरिस्टिक बिजनेस में इन्वॉल्व है, हाई ग्रोइंग कंपनी है सारे के सारे। तो चलिए वन बाई वन जानते हैं वो पांचों स्मॉल कैप कंपनी को जो आने वाले फ्यूचर में इन्वेस्टर को बहुत बढ़िया रिटर्न बना के दे सकता है। लेकिन उससे पहले बोलना चाहूंगा, अगर इस वीडियो में थोड़ा बहुत वैल्यू है तो इस वीडियो को लाइक जरूर दीजिए। इसी तरह stock market अपडेट पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। दोस्तों इधर में पहला स्टॉक का नाम है clean science and technology limited. Speciality chemical manufacturing करता है, केमिकल इंडस्ट्री का स्टॉक है। देखिए इनकॉर्पोरेट 2003, मतलब ज्यादा दिन नहीं हुआ है, पुराना कंपनी नहीं है clean science and technology limited, लेकिन अपनी इंडस्ट्री में बहुत ही स्ट्रांगली प्रेजेंस बना के रखे। अलग अलग इंडस्ट्री के लिए जो है स्पेशलाइज्ड केमिकल मैन्युफैक्चरिंग करने की कामकाज करते हैं clean science and technology limited. Pharmaceutical intermediates and FMCG chemical manufacturing करता है। फाइनेंशियली बहुत ही स्ट्रांग है clean science and technology limited. Long term के पॉइंट ऑफ व्यू से clean science and technology limited में इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है। सिर्फ 14,900 करोड़ का मार्केट कैप है, स्मॉल कैप कंपनी है।
51 के मल्टीप्लाई पी पे कंपनी कामकाज कर रही है। Return on capital employ 44.5 percent, return on equity 33.2 percent, दोनों रेशियो एकदम टॉप क्लास चल रहा है। एक रुपया के फेस वैल्यू में कामकाज कर रही है। ईपीएस की बात करूं 27 का ईपीएस चल रहा है। डेट देखिए सिर्फ दो करोड़ का डेट है, मतलब 100% डेट फ्री कंपनी है clean science and technology limited. Debt to equity ratio इसलिए 0.0 दिखा रहा है। प्रमोटर अपने पास 75% स्टेक इधर में होल्ड कर रहा है। प्लेजिस्टी का झंझट बिल्कुल भी नहीं है और रिटर्न भी कंटिन्यूसली बना के देता है। पांच साल का रिटर्न हिस्ट्री मैं आप लोगों को दिखा नहीं पाऊंगा क्योंकि clean science and technology limited अभी जस्ट पांच साल नहीं हुआ है मार्केट में लिस्टिंग हुए, लेकिन अगर आप एक साल दो साल का रिटर्न देखेंगे तो आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। लेकिन पूरा केमिकल इंडस्ट्री अभी डाउन ट्रेंड पे है, इसीलिए अच्छा अच्छा केमिकल स्टॉक डिस्काउंट प्राइस पे मिल रहा है। यही सही टाइम है केमिकल इंडस्ट्री के स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करने का। Clean science and technology limited financially तो स्ट्रांग है ही, अगर अच्छी तरह से रिसर्च करके clean science and technology limited में लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट किया जाए तो clean science and technology limited future में इन्वेस्टर को एक्सीलेंट रिटर्न बना के दे सकता है। दोस्तों नेक्स्ट कंपनी का नाम है एक्शन कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट लिमिटेड। नाम से ही पता चल जाता है action construction equipment limited construction industry के लिए जो इक्विपमेंट की जरूरत होता है उस तरह का इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरिंग करता है action construction equipment limited. Action construction equipment limited देख सकते हैं इंडिया लीडिंग मैन्युफैक्चरर है, handling mobile crane, mobile tower crane and material handling equipment का। अपनी इंडस्ट्री में पूरी तरह से मोनोपोली बिजनेस करते हैं action construction equipment limited. Financially बहुत ही स्ट्रॉन्ग कंपनी है जो इन्वेस्टर को फ्यूचर में एक्सीलेंट रिटर्न बना के दे सकता है। 100% हाई ग्रोइंग कंपनी है एक्शन कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट लिमिटेड। सिर्फ 9000 करोड़ का कंपनी है, स्मॉल कैप कंपनी है, कुछ भी नहीं है, धीरे धीरे करके मिड कैप की ओर बढ़ रहा है। दस हजार करोड़ का भी अभी कंपनी नहीं है, लेकिन मार्केट कैप इन फ्यूचर एक लाख करोड़ भी जा सकता है। 47 के मल्टीप्लाई पी पे चल रही है। Return on capital employ 26.2 percent, return on equity 18.8 percent, दोनों रेशियो टॉप क्लास चल रहा है। दो रुपया के फेस वैल्यू में कंपनी कामकाज कर रही है। 16.4 का ईपीएस चल रही है। डेट देखिए 7.45 करोड़ का सिर्फ डेट है, मतलब एक्शन कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट लिमिटेड भी 100% डेट फ्री कंपनी है। देखिए डेट टू इक्विटी रेशियो इसीलिए 0.01, बिल्कुल ही जीरो है डेट। प्रमोटर अपने पास 66% से भी ज्यादा का शेयर होल्ड कर रहा है। प्लेजिस्टी का झंझट बिल्कुल भी नहीं है। Return over the five years, CAGR return की बात कर रहे हो इधर में पांच साल का 42.3% का रिटर्न दे रहा है। एवरेज रिटर्न पांच सालों से ऐसा चल रहा है एक्शन कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट लिमिटेड में। रिटर्न का बारिश हो रहा है, पांच सालों से रिटर्न दे रहा है और आगे भी रिटर्न का बारिश होता जाएगा क्योंकि कंपनी ग्रोइंग कंपनी है, बिजनेस कंटिन्यूअसली ऊपर जा रहा है, प्रॉफिट कंटिन्यूअसली कमा रहा है और जिस कंपनी का बिजनेस बढ़िया चल रहा है उसका तो शेयर प्राइस ऊपर जाएगा ही जाएगा, इसे कोई नहीं रोक सकता। अच्छी तरह से रिसर्च करे, एनालिसिस करने के बाद आप एक्शन कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट लिमिटेड में कोई एक्शन ले सकते हैं। दोस्तों नेक्स्ट कंपनी का नाम है के ई आई इंडस्ट्रीज लिमिटेड। कंपनी का पूरा नाम है Krishna electric industries limited. India leading electric cable and wire manufacturing करने वाली कंपनी है। Semi high voltage cable, high voltage cable.
होम वायर, ये सभी तरह का जो इलेक्ट्रिक वायर होता है मैन्युफैक्चरिंग करते हैं। केईआई इंडस्ट्रीज लिमिटेड 1968 का कंपनी है, बहुत पुराना कंपनी इस फील्ड में, अपनी इंडस्ट्री में बहुत ही स्ट्रांगली प्रेजेंस बना के रखा है केईआई इंडस्ट्रीज लिमिटेड। दोस्तों फ्यूचर धीरे धीरे करके पॉलीकैब इंडिया लिमिटेड के बराबरी करने जा रहा है केईआई इंडस्ट्रीज लिमिटेड। बहुत बड़ा मौका है, अभी से इस कंपनी में अगर इन्वेस्टमेंट किया जाए तो फ्यूचर में करोड़ों रुपया बना के दे सकता है, मल्टी बैगर रिटर्न बन सकता है। 23,000 करोड़ का मार्केट कैप है, एक मिड कैप कंपनी है, धीरे धीरे लार्ज कैप की ओर बढ़ रहा है। 50,000 करोड़, 75,000 करोड़ मार्केट कैप जा सकता है। 47 के मल्टीप्लाई पी पे चल रही है। Return on capital employ 25%, return on equity 20%, दोनों रेशियो 20 से ऊपर चल रही है, जो कि बहुत ही अच्छा रेशियो माना जाएगा। दो रुपया के फेस वैल्यू में चल रही है। ईपीएस देखिए 54.9 चल रही है। डेट 162 करोड़ का डेट है। अभी भी ये जीरो डेट कंपनी है, क्योंकि देखिए डेट टू इक्विटी रेशियो 0.06, जिसे आराम से कंसीडर किया जा सकता है, इग्नोर किया जा सकता है। इसीलिए मैं केईआई इंडस्ट्रीज लिमिटेड को डेट फ्री कंपनी इधर में कंसीडर कर रहा हूं। 100% कैश रिच कंपनी है, इतना रिजर्व है कि ये जो 162 करोड़ का डेट है वो फीका पड़ जाता है। प्रोमोटर अपने पास 37% शेयर होल्ड कर रहा है। प्लेजिस्टी का झंझट बिल्कुल भी नहीं है। ओवर द फाइव इयर्स देखिए 44.6% एवरेज रिटर्न बन रहा है पांच सालों से। रिटर्न का तो बारिश हो रहा है केईआई इंडस्ट्रीज लिमिटेड में। फाइनेंशियल रेशियो भी स्ट्रांग है, कंटिन्यूसली प्रॉफिटेबल कंपनी है। बड़े बड़े इन्वेस्टर केईआई इंडस्ट्रीज लिमिटेड के ऊपर नजर रख के चल रहे हैं, इन्वेस्टमेंट कर रहा है। क्यों नहीं शेयर प्राइस ऊपर जाएगा बताइए। जिसका बिजनेस ग्रोइंग फेज में है तो उसका तो शेयर प्राइस ऊपर जाएगा ही। तो नजर में रखिएगा, अच्छी तरह से एनालिसिस कीजिए। अगर आपको अच्छा लगता है तो फ्यूचर में केईआई इंडस्ट्रीज लिमिटेड में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं धीरे धीरे करके। दोस्तों नेक्स्ट कंपनी का नाम है SJS enterprise limited. Monopoly create करके रखा है, लीडिंग प्लेयर है अपने इंडस्ट्री का। देखिए SJS enterprise limited is one of the leading player in India decorative aesthetics industry का। खास करके company electronics industries, automobile industry के लिए कामकाज करता है, डिजाइन डिलीवर करता है अपने क्लाइंट को एसजेएस एंटरप्राइज लिमिटेड। दोस्तों कोई ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में जब कोई बाइक लॉन्च होता है या कोई कार लॉन्च होता है, उसका जो मॉडल होता है वो मॉडल का स्ट्रक्चर डिजाइन एसजेएस एंटरप्राइज लिमिटेड बना के देता है, इस तरह का सर्विस प्रोवाइड करता है। आई थिंक आप लोग अच्छी तरह से समझ गए किस तरह का सर्विस देता है। फाइनेंशियली बहुत ही स्ट्रांग कंपनी है, बहुत बढ़िया कामकाज कर रहा है अपने इंडस्ट्री में। देखिए सिर्फ 1900 करोड़ का मार्केट कैप है, मार्केट कैप बहुत ऊपर जाएगा जिस तरह से बिजनेस ऊपर जा रहा है। 33 के मल्टीप्लाई पी पे चल रही है। Return on capital employ 19.9%, return on equity 15.2%, दस रुपया के फेस वैल्यू में चल रही है। देखिए मैं एक बात बोलना चाहूंगा, मैं आज इस कंपनी के नाम ले रहा हूं, मतलब काली जाके आप जल्दी जल्दी पैसा लगा देंगे ऐसा बिल्कुल भी ना करें, वेट कीजिएगा, ठीक है। ये सभी कंपनी ऑलमोस्ट अच्छा खासा ऊपर चल चुका है।
थोड़ा सा गिरने दीजिए, दो तीन क्वार्टर देख लीजिए, ठीक है। रिसर्च करने के बाद अगर आपको अच्छा प्राइस मिल जाता है तो आराम से आप धीरे धीरे इन्वेस्टमेंट करिए, क्योंकि ये सारे स्मॉल कैप कंपनी है। स्मॉल कैप कंपनी में एक साथ पूरा फंड बिल्कुल भी मत लगाइए। अगर आपके पास फंड लगाने के लिए बीस तीस हजार रुपया है या पचास हजार रुपया है या एक लाख रुपया है तो आप तीन भाग में डिवाइड कर दीजिए, पांच भाग में डिवाइड कर दीजिए, धीरे धीरे करके लगाना स्टार्ट कीजिए, धीरे धीरे करके लगाइए, तभी जाके आप एक अच्छा रिटर्न जनरेट कर पाएंगे। ईपीएस देखिए 19 का ईपीएस में चल रहा है। डेट देखिए सिर्फ वो 19 करोड़ का डेट है, मतलब एसजीएस एंटरप्राइज लिमिटेड भी डेट फ्री कंपनी है, सबके सब डेट फ्री कंपनी, क्योंकि डेट टू इक्विटी रेशियो देखिए 0.05, प्रमोटर अपने पास 51% ज्यादा शेयर होल्ड कर रहा है, प्लेज हिस्ट्री है ही नहीं। रिटर्न पांच साल का अभी दिखा नहीं रहा क्योंकि एसजीएस एंटरप्राइज लिमिटेड अभी पांच साल नहीं हुआ है मार्केट में लिस्टिंग हुए। नजर में रखिएगा, अच्छी तरह से एनालिसिस कीजिए। अच्छी तरह से एनालिसिस करने के बाद अगर आपको अच्छा लगता है स्टॉक तो आप आराम से एसजीएस एंटरप्राइज लिमिटेड में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। दोस्तों नेक्स्ट स्टॉक का नाम बताऊं उससे पहले बोलना चाहूंगा, अगर आप फ्री में डीमैट अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट में लिंक पिन कर दिया है इंडिया के दो नंबर वन डिस्काउंट ब्रोकर उसका, उस लिंक के थ्रू फ्री में डीमैट अकाउंट ओपन करके stock market में इन्वेस्टमेंट जर्नी शुरू कर सकते हैं। और अगर आप हमारे लिंक से डीमैट अकाउंट ओपन करेंगे तो लाइफ टाइम के लिए आपका ब्रोकरेज का भी टेंशन खत्म, विदाउट ब्रोकरेज आप मार्केट में इन्वेस्टमेंट कर पाएंगे लाइफ टाइम के लिए। तो क्या सोच रहे हैं दोस्तों, जल्दी जाइए लिंक को यूज करके फ्री में डीमैट अकाउंट ओपन कर लीजिए। दोस्तों इस portfolio का आखिरी स्टॉक, स्टॉक का नाम है Birla soft limited. CK Birla group की कंपनी है Birla soft limited. IT industry का स्टॉक है, अलग अलग इंडस्ट्री के लिए जो आईटी सर्विस प्रोवाइड करता है। देखिए banking, financial service, insurance, life science, ये सभी इंडस्ट्री के लिए जो आईटी सर्विस प्रोवाइड करते हैं। Data analytics, cloud communication infrastructure, internet of thing, robotic, ये सभी तरह का सर्विस प्रोवाइड करते हैं बिरला सॉफ्ट लिमिटेड, जिसका डिमांड फ्यूचर में बहुत ही अच्छा खासा इंक्रीज हो सकता है और फाइनेंशियली तो स्ट्रांग है ही बिरला सॉफ्ट लिमिटेड, और बहुत बड़े ग्रुप से भी निकल के आता है। सिर्फ 12,000 करोड़ का मार्केट कैप है, स्मॉल कैप कंपनी है। 36 के मल्टीप्लाई पी पे चल रही है। Return on capital employ 17.2%, return on equity 12.9%, दोनों रेशियो एवरेज मेंटेन हो रही है, दो रुपया के फेस वैल्यू में चल रही है। ईपीएस की बात करूं 12.7 का ईपीएस चल रही है। डेट देखिए 102 करोड़ का डेट है, जबकि Birla soft limited debt free company है, क्योंकि debt to equity ratio 0.04, debt free company है। प्रमोटर अपने पास 41% से भी ज्यादा शेयर होल्ड कर रहा है, प्लेजिस्टी का झंझट बिल्कुल भी नहीं है। पांच सालों में एवरेज रिटर्न देखिए 20.6%, जो एफडी से तो कई गुना ज्यादा है। बिरला सॉफ्ट लिमिटेड में अगर आप इन्वेस्टमेंट करेंगे लॉन्ग टर्म के लिए, मिनिमम 5-10 साल अगर समय देंगे तो एफडी से तो ज्यादा रिटर्न आपको मिल ही जाएगा, कई गुना ज्यादा रिटर्न मिल जाएगा बिरला सॉफ्ट लिमिटेड में इन्वेस्टमेंट करके।
अच्छा खासा फाइनेंशियल है, बिजनेस ग्रोइंग फेज में है, स्मॉल कैप कंपनी है, रिटर्न बनेगा, जबरदस्त रिटर्न बनेगा फ्यूचर में। नजर में रखिएगा, अच्छी तरह से एनालिसिस कीजिए। अच्छी तरह से एनालिसिस करने के बाद बिरला सॉफ्ट लिमिटेड में आप इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों इस पांचों स्टॉक में से आपको कौन सा स्टॉक सबसे बेस्ट लगा आप कमेंट सेक्शन में जरूर आपका ओपिनियन शेयर कीजिएगा। वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को एक लाइक जरूर दीजिए। इसी तरह stock market अपडेट पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। एंड अगर आप फ्री में डीमैट अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इंडिया के दो number one discount broker house का लिंक प्रोवाइड करके रखा है। उस लिंक के थ्रू फ्री में डीमैट अकाउंट ओपन करके stock market में इन्वेस्टमेंट जर्नी शुरू कर सकते हैं।